कभी कभी लिमिट का क्वेश्चन भी हमारे लिए भारी पड़ जाता है, लिमिट फाइंड करना भी भारी पड़ जाता है हमारे लिए। हम इलेवेंथ क्लास में लिमिट बहुत आसानी से फाइंड कर लेते थे ट्वेल्थ क्लास में, लेकिन जैसे जैसे हम लोग हायर क्लासेस में बढ़ते हैं तो लिमिट फाइंड करने का एक बहुत ही अच्छा मेथड बताया जाता है। वो मेथड अच्छा कैसे है ये आपको जब आप उस लेवल पहुँचेंगे, उस लेवल के स्टडी करेंगे तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा क्यों अच्छा मेथड है। हालांकि थोड़ा सा इसमें दिमाग लगता है, कॉम्प्लिकेटेड मेथड भी है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं कहेंगे इसको, बहुत ही सिंपल मेथड है, ठीक है, लेकिन आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा, ठीक है। ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है कि कौन इस मेथड को आसान समझता है, कौन हल्का समझता है, कौन भारी समझता है। Okay, so hello everyone, this is this is Sumit Sharma and you are watching my video. So हमारे पास जो क्वेश्चन था वो आपने थंबनेल पे देख लिया है। हमें लिमिट फाइंड करनी है एन गोज टू इन्फिनिटी पे, n square minus n minus one upon two n square is equals to one by two. ये लिमिट, लिमिट हमें प्रूव करना है, ठीक है, कि इसकी लिमिट इतना आएगी। सो हम एक, क्योंकि हम हायर स्टडी हायर क्लासेस में हैं, सो हम क्या लेंगे, एक एप्सिलॉन लेंगे, एप्सिलॉन, ठीक है। एप्सिलॉन क्या होता है? एप्सिलॉन कुछ नहीं होता है, बस एक सिंबल होता है, कुछ ऐसा बनाया जाता है, ये आप लोग देख रहे होंगे, ठीक है, इसको एप्सिलॉन बोलते हैं, ठीक है। ये, ये ऐसे ई बनता है ना, सो ये ऐसे एप्सिलॉन बनता है, ठीक है। सो ये ई है, ये एप्सिलॉन है, ओके। तो कंफ्यूज मत होइएगा, नहीं दिक्कत हो जाएगी, हम नहीं जानते। So epsilon greater than zero be given, हम ये मान लेते हैं कि एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है, मान लेते हैं, ठीक है, मान लीजिए, मानने में क्या जाता है। So we need to solve for, अब हम सॉल्व किस किसके लिए करना है हमें, इसके लिए। S n minus L is less than epsilon हमने पढ़ा है हमेशा, Sequence ऑफ real numbers जो एक टॉपिक है इसमें हम पढ़ते हुए आ रहे हैं कि S n minus L, L क्या है, लिमिट है किसकी, Sequence की। S n minus L is less than epsilon mod में रख के, ठीक है, मॉड में रख के बचा के, ठीक है। तो इसको मॉड के अंदर हम सॉल्व करेंगे जब, तो कुछ ऐसा आएगा, ठीक। इसको मैंने अपनी तरीके से सॉल्व किया है, ठीक है, आप लोग अपनी तरीके से सॉल्व कीजिए। अपनी तरीके से मतलब क्या, नीचे देखिए जो इधर बन रहा है उधर इधर भी वो बना देते हैं डिनोमिनेटर में। सो हम इस तरीके से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं इसको, हमें एलसीएम फैलसीएम नहीं लेना, नहीं लेना पड़ेगा, ठीक है। तो हाँ, अल्टीमेटली सॉल्व करके आया, ये आया। यहाँ देखिए माइनस कॉमन ले लेंगे ऊपर तो पूरा पूरा प्लस हो जाएगा ये, और क्योंकि मॉड लगा है तो माइनस हमेशा ख़त्म हो जाएगा, ये बाहर निकलेगा तो कुछ ऐसा होगा, ठीक है। Now two n plus one, two n plus one upon four n square minus two is less than और equal to two n plus n, ठीक है, upon four n square minus two n square. ये हमने चीज़ कहाँ से लिखी है ये आपको देखना होगा, और अगर आपके समझ में आ गई तो मुझे कमेंट कमेंट सॉरी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। So three n upon two n square is equals to three upon two n, इसको सॉल्व करने के बाद इतना आया हमारे पास, किसको, इसको सॉल्व करते करते इतना आया, ठीक है। So therefore S N minus L जो हमारा मेथड था वो जैसा था, ठीक, थ्री अपॉन टू एन, ठीक, इसको हमने सॉल्व किया तो इसको हमने लेस देन और equal to three upon two n लिख दिया, valid for n belongs to natural number. Solving for n is now easy. अब एन के लिए सॉल्व करना आसान हो गया, क्यों? क्योंकि हमने थ्री अपॉन टू एन को एप्साइलन मान लिया। अच्छा, एप्साइलन मान क्या लिया, ये कुछ यहाँ पे एप्साइलन लिखते थे ना, एप्साइलन की जगह ये लिख दिया, तो हम क्या करेंगे, three upon two n is less than epsilon. क्यों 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 क्यों? क्योंकि देखिए ये जो मॉड है, ठीक है, ये लेस देन और equal to three upon two n है, यानी कहीं ना कहीं इस पूरी चीज़ की वैल्यू हम इक्वल टू लिख सकते हैं थ्री अपॉन टू एन की, ठीक है। तो ये पूरा चीज़ हमें दिख रहा है लेस देन एप्साइलन है, ठीक, तो हमने इसकी जगह क्या लिख दिया, three upon two n is less than epsilon, ठीक है। The solution n greater than three upon two epsilon, ठीक है, समझिएगा। अब यहाँ से एन निकाल लेंगे, यहाँ से n greater than three upon two epsilon, so n epsilon, n epsilon is equals three upon two epsilon, the implication, ठीक है। अब इम्प्लीकेशन क्या मिल, क्या मिल रहा है हमें कि n greater than n epsilon, ठीक है, n greater than n epsilon. कैसे? देखिए n greater than three upon epsilon है, ये कंडीशन अगर ट्रू है सो हमने थ्री अपॉन टू एप्साइलन को एन एप्साइलन मान लिया, यानी कि n as a function of epsilon. So इससे इम्प्लीकेशन क्या जा रहा है कि n greater than n epsilon, n epsilon की वैल्यू क्या है, इतना, ठीक है। इसको यहाँ डालेंगे तो कुछ ऐसा ही दिखेगा ना, तो घुमा फिरा के हमने उल्टा वही लिख दिया है, ठीक है। ये इसे हमें दिखाना होता है, ठीक है ना, तो ये इसीलिए बोल रहे हैं बड़ा अटपटा सा क्वेश्चन, घुमा फिरा के हमें वही लिखना पड़ता है। Implication this, so n square minus n minus one upon two n square minus one, ये चीज़ हमें दिख रहा है is less than epsilon, is valid using the bin implication method, implication should be easy to prove, ठीक है। सो यहाँ से हमें, हमने प्रूव कर दिया, ठीक है। सो हमने ये प्रूव कर दिया कि लिमिट हमारी इसकी ये है। कैसे प्रूव किया, ये सब जो काम हमने किया है ना, ये सब बस प्रूव करने के लिए किया था। लिमिट तो हमारी दी हुई थी, बस ये प्रूव करना था कि ये वन बाई टू है, तो बस इस वन बाई टू ही प्रूव करने के लिए हम ये सब करते आ रहे हैं, ठीक है। इसमें प्रूव कहाँ पे किया गया है ये तो शायद आपको नहीं पता चला देखा और मुझे भी नहीं पता चल रहा है। सो बस, लेकिन ये मेथड है, ये एक क्लीन कॉन्सेप्ट है जिसे हमें फॉलो करना होगा, क्लीन मेथड है सॉरी, जिसे हमें फॉलो करना होगा ताकि हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें और आगे बढ़ सकें। यहाँ पे बिन का मतलब क्या है, ठीक है, बिन का मतलब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है, बिन का मतलब क्या है। Thank you for watching this video.